Hello everyone, MedJee Exam channel में आप सभी का स्वागत है। स्टूडेंट्स, अभी-अभी आईआईटी एंड neet के एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज आई है। जैसा कि आप सभी को पता है, 11 स्टूडेंट्स फ्रॉम 11 डिफरेंट स्टेट्स, उन्होंने supremecourt में एक पिटीशन डाली थी कि आईआईटी एंड neet के एंट्रेंस exams को postpone किया जाना चाहिए, क्योंकि देश में कोरोना तेजी से फैल रहा है, ये सही टाइम नहीं है और बिल्कुल सेफ भी नहीं होगा इन कंडीशंस में एग्जाम कंडक्ट कराना। आज यानी 17 अगस्त को इस केस की सुनवाई होनी थी। supremecourt ने अपना फैसला सुना दिया है। supremecourt ने यह साफ कर दिया है कि exams postpone नहीं होंगे। आईआईटी एंड neet के एंट्रेंस एग्जाम जिस डेट पे स्केड्यूल हैं उन्हीं डेट्स पे कंडक्ट कराए जाएंगे। ये अनफॉर्चुनेटली अच्छी न्यूज नहीं है काफी स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि यहाँ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कई स्टेट्स यानी जैसे कि बिहार है, वहां पे सितंबर 6 तक लॉकडाउन है और बाकी स्टेट्स में भी कहीं ना कहीं लॉकडाउन सिचुएशंस हैं। तो ऐसे में आईआईटी का एग्जाम जो सितंबर 1 से सितंबर 6 के बीच में स्केड्यूल्ड है, उसमें स्टूडेंट्स को बहुत ज्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ेगी if they are travelling from one place to another. And supremecourt का इस पे कहना यह है कि स्टूडेंट्स के करियर को खतरे में नहीं डाला जा सकता, लाइफ कैन नॉट बी स्टॉप्ड, हमें सेफ्टी मेजर के साथ आगे बढ़ना होगा। और क्या स्टूडेंट्स एक पूरा साल वेस्ट करने के लिए तैयार हैं? supremecourt के जज, अ, अरुण मिश्रा जी ने, जो कि 3 जज पैनल के एक मेंबर हैं, उनका ये मानना है कि एजुकेशन को ओपन किया जाना चाहिए। हो सकता है कि कोविड एक साल और चले, हम स्टूडेंट्स को एक साल और वेट नहीं करा सकते, इससे स्टूडेंट्स को जोखिम है और देश को भी नुकसान है। सो, ये एक बहुत ही हैरत अंगेज न्यूज है। I know कि काफी पेरेंट्स ने भी प्ली डाली थी, अपनी पिटीशन डाली थी ये बोल के कि स्टूडेंट्स प्रेशर में हैं और ज्यादा exams को डिले करना अच्छा नहीं होगा उनके लिए, they will feel mental pressure. But Times Now के सर्वे के मुताबिक 87% स्टूडेंट्स ने ये कहा कि exams postpone होने चाहिए। हमने काफी सारी सोशल मीडिया पे वीडियोस भी देखी जिसमें स्टूडेंट्स ने ये बोला कि exams postpone होने चाहिए और अगर ये होते हैं तो इनसे क्या खतरा है देश की जनता को और स्टूडेंट्स को, बिकॉज काफी सारे स्टूडेंट्स हैं, उनके पेरेंट्स भी आएंगे, प्लस इतनी ज्यादा भीड़ होगी, सेंटर्स नहीं बढ़ाए गए, तो ये कहीं ना कहीं एक मुश्किल दौर जरूर है और काफी ज्यादा अनसेफ भी है ऐसी कंडीशंस में exams को कराना। सो, जिन 11 स्टूडेंट्स ने ये पिटीशन डाली थी वो चाहते थे कि exams कोविड की सिचुएशन के नॉर्मल होने के बाद कंडक्ट कराए जाएं, और वो स्टूडेंट्स ये भी चाहते थे कि नंबर ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर को बढ़ाया जाए, जो कि नहीं हुआ। आलोक श्रीवास्तवा जो इन 11 स्टूडेंट्स को एज ए लॉयर रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने ये आर्ग्यूमेंट दी कि स्टूडेंट्स यहाँ कंट्री के सबसे बड़े कोर्ट से रिलीफ की उम्मीद करते हैं। वहीं तुषार मेहता जी जो कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए को रिप्रेजेंट कर रहे थे, जो एजेंसी ये exams कंडक्ट कराती है, उनका कहना है कि सारे सेफ्टी मेजर के साथ ही exams को कंडक्ट कराया जा रहा है, तो कोई डरने वाली बात नहीं है। तो स्टूडेंट्स, जे डबल ई exams 1 से 6 सितंबर के बीच में ही होगा in different slots, and NEET का एग्जाम आपका 13 सितंबर को होगा, इसमें कोई चेंजेस नहीं होने वाले, ऐसा supremecourt ने बोल दिया है। इसके अलावा जे डबल ई एंट्रेंस exams के एडमिट कार्ड 15 या 16 अगस्त को अपलोड होने थे और अभी तक अपलोड नहीं हुए हैं, लेकिन supremecourt के इस फैसले के बाद उम्मीद की जा रही है कि एडमिट कार्ड बहुत ही जल्द वेबसाइट पे अपलोड हो जाएंगे एंड आप उसे N T A dot A C dot I N या फिर J double E main dot N T A dot N I C dot in पे जाकर अपलोड कर सकते हैं। मैं आपके साथ स्टेप्स शेयर कर रहा हूं कि कैसे आप वो एडमिट कार्ड या हॉल टिकट डाउनलोड कर सकते हैं। सो, ये वो स्टेप्स हैं, आप वीडियो को पॉज करके आप ये स्टेप्स नोट कर सकते हैं। एंड, uh, स्टूडेंट्स, एजुकेशन से रिलेटेड सारी लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट आपको हमारे चैनल पे सबसे पहले मिलेंगी। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए for latest updates. Thank you.